संध्या वेज कीचन में आपका स्वागत है अगर आपको हमाई रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए बेल आइकन को दबाना बिर्कुल मत भूरिए ताकि हमारे वीडियो के अन्यवाले नोटिफिकेस्टन आपको समय पर मिल सके आज हम मालपुए की रेसिपी आपके साथ सेयर करने जा रहे हैं जिसको बनाना बहुत ही आसान है और खाने मी वो बहुत ही टेस्टी लगती है थोड़ी सी लाइची पाउडर कूट करके रख लिया है घी, सक्कर और एककटोरी आटा पहला सक्कर को हम घोल लेते हैं इसमें पानी डाल देते हैं इसमें ज़्यादा पानी नहीं आड़ करेंगे हम गरम पानी के यूज कर रहे हैं ताकि जल्दी से घोल जाए सक्कर यह हमारी सक्कर भूल चुकी है यह देखे थोड़ा सा यह रह गया है अब हम चलिए इसको मिक्स करते हैं जावल लेंगे इसमें आटा डालेंगे हमने एककटोरी आटा ले लिया है जाए दालेंगे यह मने जो सक्कर को भूल करके रखा था यह पानी डालेंगे इसमें थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे ताकि इसमें गुठलिया और लंब पिलकुल ना पड़े इस तरी के से मिक्स करेंगे वरावर से दीरे-दीरे आराम से इसमें सक्कर मिला लिया है इसमें गोल चुका है इसमें अब भी आड़ करेंगे इसमें एक चम्माचे एड़ कर रही हूँ किलाची प्रावर से मिला लेंगे मिक्स कर लेंगे इस तरीके से किलाची पाड़ राड़ करेंगी एक चम्माच काटे के अंदर ही डाल सकते हैं दो घंटे हो गए है ये आटा मारा चुप होल गया है अब हम बनाना शुरू करते हैं यह तेल हमने कड़ाई में डाल दिया है इसको थोड़ी देर गरम होने देंगे ज्यादा गरम नहीं करेंगे इसको मीडियम ही रखेंगे यह हमारा तेर मीडियम गरम हो गया है हमें इसे ज़्यादा गरम नहीं करना है अब हम इसमें अपने मल्पूय डालना है इसको बीच में डालना है इसको यह अपने आप ही पैल जाएगा यह देखी कैसे पोड़ रहा है कर्षियो लेकर कि इसको ऐसे प्रेस कर लेंगे ताकि पूरा ओयल इसका निकल जाए अच्छे से कि यह पूरा ओयल निकल गिया है अब हम इसे साइड वे रख देंगे हैं कि हमारे माल पेवन कर तयार है आप भी से शरूरी पर बनाएए झाल